मानव जीवन की सार्थकता। परम पुरुष ने मानव जाति के उपयोग के लिए जो कुछ भी दिया है उसका मिलजुल कर सद्व्यवहार करना सभी के लिए उचित है। वैसा न करने का अर्थ है परम पुरुष की इच्छा के बाहर जाना। दूसरों का शोषण करके अपने को पुष्ट करना व्यष्टि और समष्टि के दोनों के लिए क्षतिकर है। मनुष्य की परागति है मात्र परम पुरुष। सभी मनुष्य मिलजुल कर भातृत्व के बंधन में आबद्ध होकर एक साथ उस चरम लक्ष्य की ओर जा सके। इसीलिए सभी मनुष्यों की हर तरह से सहायता करनी है ताकि कोई पीछे परा न रह जाए। इस तरह चलते चलते अपने लक्ष्य परम पुरुष तक पहुंच जाना ही मानव जीवन है। इसी में मानव जीवन की चरितार्थता है। यही परम पुरुषार्थ है, यही परमार्थ है। इसी काम को करने के लिए मनुष्य पृथ्वी पर आया है। मनुष्य यदि ऐसा नहीं करता है तो वह मनुष्य नाम के योग्य नहीं है। धर्महीन मानव जीवन पशु जीवन से अधम जीवन है। यहाँ बाबा का कहने का तात्पर्य है कि मनुष्य इस धरती पर बहुत ही कम समय के लिए आता है और वह परम पुरुष को भुलाकर दूसरों का शोषण करना, भौतिक वस्तुओं को संचय करना और दूसरों को प्रताड़ित करना, दुखी करना, यह मनुष्य का काम नहीं है। जो ऐसा करता है वह मनुष्य के रूप में मानव नहीं, पशुवत जीवन से भी अधम है। मनुष्य का जीवन है परम पुरुष की ओर चलना, सेवा से, भक्ति से, तुम सब भातृत्व भाव से मिलजुल कर रहोगे। ऐसा करना ही मनुष्य जीवन की सार्थकता है। आप सबको अच्छा लगा है तो ज़रूर कमेंट करें, शेयर कीजिए अपने परिजनों को, दोस्तों को, और लाइक कीजिए ताकि हम आनंद मार्ग के सिद्धांतों को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकें। इसीलिए हमारा जो भी संदेश होगा आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगा।